नमस्कार मित्रों आज के बेडियों में मैं आप से बात करने वाला हूँ कि मेस रासी वालों का आजी का दिन यानी की 16 नवंबर 2020 का दिन कैसा बीतेगा अगर आप ये जानना चाहते हैं तो इस वीडियों को आप लाइक कर दें साथ में चैनल को सबस्क्रेब कर दें इस वीडियों के अंत में आजी के दिन का अनोखा टोट का भाग्ये साली रंग और भाग्ये साली अंक है तो आप उसे भी देखें मित्रों अगर आप मुझे इंस्टाग्राम पे फॉलो करना चाहते हैं तो मेरे इंस्टाग्राम का लिंक इस वीडियों के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है तो आप लिंक पर क्लिक करें और इंस्टाग्राम पे आप मुझे फॉलो कर लें तो अब हम आगे बढ़ते हैं शबसे पहले मैं आपसे बात करने वाला हूँ आपके सुवास्त के बारे में दोस्तों सुवास्त के दृष्टी कोन से आपका शमय सामाने से बहुत जयादा नीचे है आजिके दिन आपको अपने रहन सहन अपने खान पान के प्रती साबधानी बरतना होगा क्योंकि आने वाले शमय के दौरान अगर आप अपने आहार को संतुलित नहीं बनाते हैं तो आपका शमय आपका भाग्य आपका शाथ नहीं देगा वैसे अगर आपके धन संपती की बात कड़े तो पैसों के दृष्टी कोन से आपका समय सामाने तोर पे बहुत जयादा बिहतर और शांदार है आने वाले समय के दौरान धन संपती के मामलों में कहीं कोई पड़ेशानी कहीं कोई समस्या नहीं होगा मित्रों आने वाले शमय के दोरान अगर आपके घर पड़िबार के लोग खास तोर पे आपके घर पड़िबार के बच्चे अगर आपसे कुछ उम्मीद करते हो तो अपने घर बालों के उम्मीद को आपको पूरा करना होगा क्योंकि अगर आप ऐसा करते हैं तो आने वाले शमय के दोरान आपके घर बालों के साथ आपका ताल मेल बहुत जियादा मजबूत और बेहतर होगा लेकिन अगर आप ऐसा नहीं करते हैं तो आने वाले शमय के दोरान आपके घर बालों के साथ आपका शंबंध खराब हो जाएगा लेकिन अगर आपके प्रेम संबंध की बात करें तो प्रेम संबंध के दृष्टी कोन से आपका समय बहुत ही जयादा बिहतर और सांदार है तो इसके बाद बात करते हैं कि आज के दिन आपके लिए अनोखा टोट का भाग्यसाली रंग और भाग्यसाली अंक क्या है दोस्तों आज के दिन अपने समय को बिहतर और सांदार बनाने के लिए आपको गडीब, लाचार, बेबस, मजबूर और सहाए ऐसे लोगों की सेबा करनी होगी, ऐसे लोगों की सहाइता करनी होगी आज आपके लिए भाग्य साली रंग है नारंगी और सुनहरा, आज आपके लिए भाग्य साली अंक है छे यनी की सिक्स, तो यही था आज के दिन का रासी फल, तो इस वीडियो को आप लाइक कर दें, साथ में चैनल को सबस्क्रेब कर दें, इस वीडियो को आप हर जगह से यर कर दें, धन्यवाद